नमस्कार, HTML की आज की क्लास में हम देखेंगे radio button. Radio button क्या है और कैसे काम करते हैं, ये आज हम सीखेंगे। HTML में ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन चूज करना है, जैसे आपका जेंडर क्या है, मेल या फीमेल, या फिर आप मैरिड हो या फिर अनमैरिड। आप मेल और फीमेल में से कोई एक ही हो सकते हो, दोनों एक साथ नहीं हो सकते, या फिर आप मैरिड और अनमैरिड दोनों एक साथ नहीं हो सकते। तो चलिए HTML में radio button बनाते हैं। हम लोग पहले थोड़ा थ्योरी जान लेते हैं, उसके बाद हम कंप्यूटर स्क्रीन पे प्रैक्टिकल भी करके देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Radio button के लिए हमारे पास टैग है input type equal to radio. इनका दो एट्रीब्यूट है, आप देख सकते हैं, नेम, वैल्यू और प्लेस होल्डर। इनमें से नेम और वैल्यू ये दोनों एट्रीब्यूट मैंडेटरी है। इस तरीके से आप जितना मर्जी है ऑप्शन बना सकते हैं। अगर हमको दो ऑप्शन चाहिए मेल और फीमेल के लिए, तो मैं दो इनपुट टैग का प्रयोग करूंगा। आपको एक चीज़ बता दें, आप जितना भी चाहे ऑप्शन बना लें, उन सभी का नेम सेम ही होगा। नेम आप अलग-अलग नहीं दे सकते, नेम आपको एक ही देना होगा। और वैल्यू में आप जो लिखेंगे वही वैल्यू आपका डेटाबेस में सेव होगा, इसलिए वैल्यू में आप वही वैल्यू दीजिए जो आपको डेटाबेस में सेव करना चाहते हैं उस Radio Button पे क्लिक करने पर। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पर दो Radio Button बनाना चाहता हूँ जिसमें यूज़र अपना जेंडर मेल या फिर फीमेल चूज कर पाएंगे। यहाँ पर फर्स्ट वाला ऑप्शन पे Radio Button का नाम मैंने जेन दिया है, सेकंड वाला Radio Button का ऑप्शन का भी नाम मैंने जेन दिया है। और वैल्यू में जो वैल्यू आपका डेटाबेस में जाएगा, पहले वाला Radio Button का वैल्यू एट्रीब्यूट का मैंने दिया है मेल और सेकंड वाला वैल्यू एट्रीब्यूट का वैल्यू दिया है मैंने फीमेल। अगर ये वाला Radio Button पे यूज़र क्लिक करेगा तो मेल डेटाबेस में चला जाएगा। अगर ये वाला Radio Button यूज़र क्लिक करता है तो फीमेल डेटाबेस में चला जाएगा और आपका Radio Button इस तरीके से बन जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं Radio Button तो बन गया, ये काम भी करेगा, मगर यूज़र को पता नहीं चलेगा किस Radio Button पर क्लिक करने पर डेटाबेस में कौन सा वैल्यू चला जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने दो Radio Button बनाया है। यहाँ पर दो ऑप्शन है, आपको जेंडर सिलेक्ट करना है, आप यहाँ पर मेल या फिर फीमेल। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर नेम सेम है, दोनों ऑप्शन में नेम मेरा सेम है, जेन है।
वैल्यू में मैंने दिया है मेल और दूसरा ऑप्शन में दिया है फीमेल। मतलब अगर इस Radio Button पे क्लिक होता है तो डेटाबेस में जाएगा मेल और Radio Button पे क्लिक होता है तो डेटाबेस में जाएगा फीमेल। तो हमारा Radio Button कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये एकदम ही ठीक ठाक है, काम भी सही तरीके से करेगा, मगर यूज़र को ये देखकर पता नहीं चलेगा कौन सा ऑप्शन के लिए कौन सा डेटा वो डेटाबेस में जा रहा है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, दो ऑप्शन के पहले मैं एक लेबल लगा दूंगा। इस लेबल में सिर्फ यूज़र को दिखेगा इस Radio Button पे क्लिक करने पर क्या वैल्यू डेटाबेस में जाएगा। अगर इस Radio Button पे क्लिक करते हैं तो डेटाबेस में क्या वैल्यू जाएगा। हमारा Radio Button कुछ इस तरीके से दिखेगा। थ्योरी तो बहुत पढ़ चुके, चलिए आप प्रैक्टिकल करके देखते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। मैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे आ चुका हूँ। मेरा लेफ्ट हैंड साइड पे है Sublime text editor and right side पे है ब्राउज़र। तो चलिए आप कोडिंग शुरू करते हैं। पहले दे देते हैं लेबल। लेबल पे हम दे देते हैं मेल और उसके बाद Radio Button वाला code, input type radio, name में मैं देता हूँ जी ई और वैल्यू में जो वैल्यू हमारा डेटाबेस में जाएगा उसमें दे देते हैं मेल। अगर इस Radio Button पे क्लिक होता है तो देखिए हमारा Radio Button बन गया। हम और एक Radio Button बनाते हैं, इसको ही कॉपी पेस्ट कर लेते हैं और ये होगा हमारा फीमेल। फीमेल के लिए नेम तो हमारा दोनों पे सेम ही रहेगा, मगर जो वैल्यू डेटाबेस में अगर जाएगा, अगर इस Radio Button पे क्लिक करते हैं तो वो होता है फीमेल। चलिए हमारा तो हो गया, चल देखते हैं। हमारे पास दो Radio Button आ गया, एक मेल के लिए एक फीमेल के लिए। Radio Button का मतलब होता है आप कोई एक ऑप्शन को चूज कर सकते हैं एट ए टाइम। तो देखिए अगर मैं मेल के चूज करता हूँ तो फीमेल ऑटोमेटिक हट जा रहा है, अगर फीमेल को सिलेक्ट करता हूँ तो मेल ऑटोमेटिक हट जा रहा है। तो हमारा Radio Button सही तरीके से बन गया और काम भी सही तरीके से कर रहा है। आशा रखते हैं ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। Please like, share, comment and don't forget to subscribe. Thank you.